Hello everybody, welcome to mystic world 1111। आज ये आप लोगों की कलेक्टिव रीडिंग है और आज हम देखेंगे कि आपके पर्सन की currentenergy क्या है और उनकी तरफ से channeled messages होंगे। तो ये रिक्वेस्टेड वीडियो था कि channeled messages पर मैं एक कलेक्टिव रीडिंग करूं, तो हेयर इट इज़। कुछ भी शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से ये कहती हूँ कि ये कार्ड्स सिर्फ पॉसिबिलिटी बताते हैं, आपकी फाइनल Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आपने अपने दिल और दिमाग को हमेशा ओपन रखना है जब भी tarot card readings को देखना है। इसके अलावा आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच आपके प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो आपने भी इसको subscribe करना नहीं भूलना है। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। तो अब हम स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। सबसे पहले हम टैरो से देखेंगे कि उनकी currentenergy क्या है, उनकी थॉट्स क्या हैं और फिर channeled messages। तो रीडिंग को आपने आखिर तक देखना है ताकि आप कुछ भी मिस ना करें। इसके अलावा बहुत से लोग क्वेश्चन करते हैं Personal Readings को लेकर, तो मैं Personal Readings नहीं करती हूँ। स्पिरिट हमें डिवाइनली गाइड कीजिएगा कि उनकी currentenergy क्या है। ये बिल्कुल timeless reading है और आप इसको मेल के लिए देख सकते हैं, फीमेल के लिए, सेम जेंडर के लिए भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। ये सब के लिए ओपन है और बिल्कुल timeless है। जब भी ये वीडियो आपकी नज़र से गुजरेगी ये उस वक्त का आपका मैसेज होगा। स्पिरिट हमें डिवाइनली गाइड कीजिएगा। ओके, दो कार्ड्स आ गए। We have the lovers and we have seven of cups. तो आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, आपको मिस कर रहे हैं, आपसे मिलना चाह रहे हैं। मे बी आप लोगों की मुलाकात काफ़ी अरसे से नहीं हुई है, मे बी आप लोग सेपरेशन से गुजर रहे हैं और इसीलिए हमारे पास यूनियन का कार्ड आया है और ये री यूनियन का कार्ड भी हो सकता है, रेकन्सिलिएशन का कार्ड भी हो सकता है। Pisces, Cancer, Scorpio, star signs, ये तो बहुत सारे आ गए, तो ये हम रख लेते हैं। We have four of pentacles, we have page of pentacles and three of wands. तो आपके पर्सन किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं। आ, हो सकता है उनका कोई और गोल हो जिसे वो कंप्लीट करने के बारे में सोच रहे हों और उसके बाद वो समझते हों कि उन्होंने आपकी तरफ आना है। हो सकता है कोई फैमिली इशू हो जिसकी वजह से वो आपकी तरफ ना आ रहे हों, वो वेट कर रहे हों कि कब वो फैमिली इशू रिजॉल्व हो जाएगा और फिर वो आपकी तरफ आएंगे। कुछ भी हो सकता है, लेकिन आपके पर्सन की इस वक्त एनर्जी वेटिंग की है। लेकिन मुझे क्लियरली यहाँ पर नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन आपसे मिलना चाहते हैं, आप उनके दिल के बहुत करीब हैं, they are still holding on to you. और मुझे लगता है कि वो आपको कमिटमेंट ऑफ़र करना चाहते हैं या कोई गिफ्ट देना चाहते हैं, लेकिन किसी छोटी ऑफ़र से स्टार्ट वो लेंगे, एक मिनी स्टेप आपकी तरफ लेंगे, लेकिन वो जो कोई भी स्टेप लेंगे उससे आपको खुशी ज़रूर होगी।
हो सकता है कि आप में से कुछ लोग मूव ऑन करना चाहते हों, हो सकता है आप इनसे दोबारा रिकन्सिलिएशन ना करना चाहते हो, तो ये टोटली आपके ऊपर होगा कि आपने मूव ऑन करना है या इनको चांस देना है। लेकिन मुझे ये नज़र आ रहा है कि ये पर्सन जिनके बारे में आज हम रीडिंग कर रहे हैं ये आपकी तरफ आना चाहते हैं। यहाँ पर टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न भी आ गया है और फायर एनर्जी भी है यहाँ पर। व्हाट मोर स्पिरिट। तो हो सकता है इनमें से किसी का जायदाद का, ज़मीन का कोई मसला चल रहा हो। हो सकता है कि ये इंसान पहले ओपन अप ना हो आपके सामने, हो सकता है इन्होंने कभी अपनी फीलिंग्स आपको ना बताई हों, लेकिन फाइनली वो ओपन अप होने के बारे में सोचेंगे। वी हैव द स्ट्रेंथ. मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा होपलेस महसूस करते होंगे आपके पर्सन पहले। उन्हें लगता होगा कि उनके अंदर आ, इतना कॉन्फिडेंस नहीं है, इतनी स्ट्रेंथ नहीं है कि वो इस रिलेशनशिप को आगे लेकर चलें या अपने आप को, आ, अपनी फीलिंग्स को आपके सामने रख दें या ओपन अप हों। उन्हें ऐसा महसूस होता था कि शायद वो इतने पावरफुल नहीं हैं, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि they are gaining their strength. वो अपनी स्ट्रेंथ गैदर कर रहे हैं कि वो आपसे मिलें, आपसे बात करें और आपसे अपने इमोशंस शेयर करें। स्पिरिट हमें डिवाइनली गाइड कीजिएगा। Okay, exactly we have four of cups. तो यहाँ पर लियो भी आ गया strongly with the four of cups. मुझे क्लियरली नज़र आ रहा है ये कोई ऐसे इंसान भी हो सकते हैं जिन्होंने ऑलरेडी आपको एक दफ़ा रिजेक्ट किया। uh, इनको ऐसा लगता था कि शायद uh, ये कप जो आप इन्हें प्रेजेंट कर रहे हैं ये इनको फुलफ़िल नहीं कर सकता है या कुछ भी ऐसा हो सकता है कि इनको प्यार मोहब्बत पर बिलीव ही ना हो। डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं क्योंकि बहुत से लोग ये रीडिंग देख रहे हैं, तो आपको ऑलरेडी पता होगा कि वो क्या वजह है जिसकी वजह से इन्होंने आपको रिजेक्ट किया। लेकिन now they are feeling your energy and now they want to come forward. और जब वो आपकी तरफ आएंगे तो फौरी तौर पर कमिटमेंट ऑफर नहीं करेंगे, बल्कि मिनी स्टेप्स लेंगे, जैसा कि मैंने आपसे कहा। We have page of swords, the high priestess. खामोश है। मुझे ऐसा लगता है आप लोगों में कांटेक्ट किसी में नहीं चल रहा है या फिर लेस कांटेक्ट है, बहुत ज़्यादा नहीं है। Then we have seven of wands. तो यहाँ पर लिब्रा, पाइसिस, पाइसिस तो पहले भी मैंने आपको बता दिया था। तो ये स्टार साइंस हैं, ऑलमोस्ट सारे ही स्टार साइंस हैं, लेकिन रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस अगर एनर्जी आपसे मैच होगी तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। तो आपके पर्सन बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं, वो फाइट करना चाहते हैं, वो गिव अप नहीं करना चाहते हैं इस रिलेशनशिप के बारे में, लेकिन कुछ है जिसका वो वेट कर रहे हैं, इस वेटिंग की एनर्जी में है। मे बी आप बहुत ज़्यादा वेट कर रहे हैं उनका। हो सकता है किसी का लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप हो और आप उनके वापस आने का वेट कर रहे हों।
लेकिन जो भी है आप लोगों के रिलेशनशिप में एक स्ट्रगल नज़र आ रही है, एक चैलेंज नज़र आ रहा है जिसकी वजह से ये पर्सन आपकी तरफ नहीं आ पाए हैं आज तक या ओपन अप नहीं हो पाए हैं। तो आपको ऑलरेडी पता होगा कि वो क्या चीज़ें हैं। लेकिन इस वक्त आपके पर्सन की currentenergy ये है कि वो इंटेंसली आपकी एनर्जी को फील कर रहे हैं। उन्हें इंटेंसली ये फील हो रहा है कि उन्हें स्ट्रांग होने की ज़रूरत है, उनको अपने कॉन्फिडेंस को बिल्ड करने की ज़रूरत है। मे बी उनमें उन्हें लगता था कि कॉन्फिडेंस नहीं है, इतना कॉन्फिडेंस नहीं है कि वो खुलकर आपसे अपनी फीलिंग्स का इजहार करें या आपके लिए कोई एक्शन लें। लेकिन मुझे लगता है कि वो अपनी स्ट्रेंथ गैदर कर लेंगे। लेकिन उनके दिल में मेरा ख्याल है कि ये सवालात हैं कि आप उन्हें एक्सेप्ट करेंगे या नहीं। ये आपको सोशल मीडिया पर भी स्टॉक कर रहे हैं, इन्होंने आपको अपने दिल से नहीं निकाला है, ये ऑब्ज़र्व कर रहे हैं आपको। और हो सकता है कि कुछ फ्रेंड्स के ज़रिए भी आपके बारे में जानकारी ले रहे हों, उनसे जानना चाह रहे हों कि आप क्या कर रहे हैं आजकल, क्या नहीं कर रहे हैं। मे बी आपके पोस्ट देखते हों या आपको व्हाट्सएप पर ऑनलाइन देखते हों। तो जो भी है इस वक्त इनकी ज़िंदगी में एक स्ट्रगल चल रही है। इनके लिए आ, इनको लगता है कि इन्हें बहुत ज़्यादा फ़ाइट करना पड़ेगी इस रिलेशनशिप के लिए, और मुझे लगता है कि आ, वो तैयार हो रहे हैं फ़ाइट करने के लिए और इन नियर फ्यूचर वो गिव अप नहीं करेंगे, मुझे ऐसा लगता है। लेकिन फ़िलहाल वो वेट कर रहे हैं। अब इनकी तरफ से आपके लिए क्या channeled messages हैं ये हम देखेंगे, और रीडिंग के आखिर में कुछ रैंडम मैसेजेस भी हम लेंगे। तो इनको मैंने ऑलरेडी शफल कर लिया था और इंटुइटिवली मैं आप लोगों के लिए कार्ड्स पिक करूँगी। First we have you are mine and only mine. तो उन्हें इंटेंसली आपकी एनर्जी फील हो रही है, प्यार महसूस हो रहा है और थोड़ी सी जेलसी महसूस हो रही है। वो आपको किसी और से share नहीं करना चाहते हैं, उनको ये ख्याल बहुत ज़्यादा पागल कर रहा है। दे आर गोइंग क्रेज़ी कि अगर आप किसी और के हो गए, अगर आप किसी और के साथ चले गए, तो ये ख्याल जो है ये इनको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है। और वो आपसे कह रहे हैं कि you are mine and only mine. खूबसूरत मैसेज था। Next we have no one, no one will ever compare to you. तो वो आपसे ही कह रहे हैं कि आप जैसा कोई नहीं है और कोई होगा भी नहीं, आप स्पेशल हैं। Next we have I am watching from the outside. Card आपके सामने आया एंड अमेजिंगली मैंने आपसे ये कहा कि वो और लोगों से भी शायद आपके बारे में पूछ रहे हैं, फ्रेंड्स आपके म्यूचुअल जो हैं उनसे। हो सकता है आपके किसी बहन भाई से इन टच हों जब मैंने ये कहा नाइन इलेवन हो रहे थे। तो एनीवेज़ वो आपको स्टॉक कर रहे हैं किसी ना किसी तरह से, आपके ऊपर उनकी नज़र है।
Then we have thinking about you all the time. Wow, तो जैसे कि ये कार्ड्स आए बिल्कुल ये मैसेजेस भी वैसे ही आ रहे हैं। सिंक्रोनिसिटी आप दो, आप लोग देख सकते हैं, वो आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, हर वक्त सोच रहे हैं। डे ड्रीमिंग का कार्ड आया है हमारे पास, तो बहुत ज़बरदस्त ये रीडिंग है। अब कोई मुझे ये नहीं कह सकता कि मैंने जानबूझकर कोई कार्ड, अ, यू नो निकाला है, आप लोगों के सामने कार्ड्स आ रहे हैं। Next we have I fell for you and it was deep. Yes, इन्होंने आपसे प्यार किया अगर ये अनकन्फेस्ड था, जैसे कि मैंने आप लोगों से पहले कहा स्पेसिफिक मैसेज। <clears throat> कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इन्होंने कन्फेस ना किया हो, आप आज तक ये समझते रहे हों कि इन्होंने आपसे कभी प्यार नहीं किया, लेकिन वो आपसे ये कह रहे हैं कि I fell for you and it was deep, बहुत डीप लव उन्होंने आपके लिए फील किया था। माइंड, बॉडी, सोल तीनों लेवल्स पर। वाओ, जब मैंने ये कहा we have twin flame and soulmate, तो ये आपके ट्विन फ्लेम या आपके सोलमेट हो सकते हैं। और हमारे पास टू ऑफ कप्स भी आया। बहुत खूबसूरत मैसेजेस आ रहे हैं, मैं यहीं से ले रही हूँ ताकि आप लोगों को <clears throat> नज़र आए। Will you marry me? Wow, reconciliation, commitment, meeting, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। आप सारे मैसेजेस देख सकते हैं, इनमें से कोई एक मैसेज भी ऐसा नहीं जिसमें हमें ये लगे कि, अ, इनके दिल में आपके लिए फीलिंग्स नहीं हैं। इनके दिल में आपके लिए बहुत फीलिंग्स हैं। आजकल वो ये सारी बातें आपके बारे में सोच रहे हैं, क्योंकि हमने आज currentenergy पर रीडिंग की है, तो वो आपसे मिलना चाह रहे हैं, आपसे शादी करना चाह रहे हैं। You are my lost paradise. Wow, बहुत खूबसूरत और डीप मैसेज है। I have feelings for you. Wow, amazing, बहुत खूबसूरत मैसेजेस आ रहे हैं और मैं भी एक्साइटेड हो रही हूँ। Next we have I want to tell you something. Wow, मुझे ऐसा लगता है कि वो कन्फेस करना चाहते हैं अगर कन्फेस नहीं किया है। और अगर आप लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में थे तो आप लोगों के दरमियान जो हुआ और किस वजह से हुआ वो वजह आपको बताना चाहते हैं, वो आपको कुछ बताना चाहते हैं। मुझे ऐसा लगता है कि they are preparing their selves to fight, to fight for this relationship, और वो गिव अप नहीं करेंगे। जैसा कि मैंने आपसे पहले कहा, पहले शायद ये रेडी ना हो, लेकिन अब ये कम्प्लीटली रेडी नज़र आ रहे हैं आपके लिए और इस रिलेशनशिप के लिए फ़ाइट करने को। और ये आप लोगों का कनेक्शन बहुत डीप हो सकता है। हो सकता है बहुत अरसे आपने इनका इंतज़ार किया और आप सोचते रहे कि कब ये अपनी आंखें खोलेंगे, कब ये जागेंगे, कब ये फेस करेंगे। और जब मैंने ये कहा तो ट्वेल्व ट्वेल्व हो रहा था। हो सकता है आप लोगों को नज़र आता हो, लेकिन अब आपके पर्सन मुझे लग रहा है कि इनकी अवेकनिंग का प्रोसेस चल रहा है। अगर ये आपके ट्विन फ्लेम या सोलमेट हैं, जैसे कि हमारे पास कार्ड आया, तो अगर आप सोलमेट जर्नी से गुजर रहे हैं, ट्विन फ्लेम जर्नी से गुजर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि आपके, अ, पर्सन की अवेकनिंग हो चुकी है और वो अपने आप को तैयार कर रहे हैं आपकी तरफ आने के लिए।
I can't make you happy, मुझे ऐसा लगता है कि शायद ये इन्होंने आपसे पहले कहा, ये पास्ट एनर्जी लग रही है जिसमें उन्होंने आपसे ये बोला कि वो आपको खुश नहीं कर सकते हैं, उनके पास कुछ नहीं है आपको देने के लिए। शायद उन्होंने आपसे ये बोला होगा और आपको बहुत तकलीफ़ हुई होगी जब आपने ये रिजेक्शन महसूस की थी, जब इन्होंने आपके इस लव को, डिवाइन लव को रिजेक्ट किया था, एक्सेप्ट नहीं किया था। उस वक्त इन्होंने आपसे ये बोला था कि I can't make you happy, लेकिन अब वो कम्प्लीटली आपके लिए रेडी नज़र आ रहे हैं। बहुत खूबसूरत रीडिंग है। Next we have so many songs remind me of you. बहुत से गाने आपसे रिलेटेड शायद आप दोनों ने एक साथ सुने हों, कोई म्यूज़िक आप लोगों का फेवरेट। इनको बहुत सिंक्रोनिसिटीज़ नज़र आ रही हैं। हो सकता है ये कहीं पर जाते हो तो वो सॉन्ग प्ले हो जाता हो जो आप लोगों ने एक साथ सुना था और फिर अचानक से उन्हें आपकी याद आती हो। तो मुझे ऐसा लगता है कि सॉन्ग्स के अलावा भी आपके पर्सन को कुछ साइंस मिल रहे हैं यूनिवर्स की तरफ से, जिसे वो नज़रअंदाज नहीं कर पा पा रहे हैं, इग्नोर नहीं कर पा रहे हैं, और फाइनली उन्हें रियलाइज़ हो रहा है कि आपकी उनकी ज़िंदगी में क्या इम्पोर्टेंस है। हो सकता है आपसे अलग होने के बाद इनकी ज़िंदगी में और भी लोग आए हों, लेकिन आ, उनमें से कोई भी आपकी जगह नहीं ले पाया, उनमें से किसी के साथ भी उनकी वो केमिस्ट्री नहीं बन पाई जो आपके साथ थी, इसलिए उन्होंने आपसे ये बोला कि no one will ever compare to you. हो सकता है आपके जाने के बाद उन्होंने कोशिश की हो कि कोई खूबसूरत रिलेशनशिप बना लें, किसी रिलेशनशिप में चले जाएं, कमिटमेंट किसी से कर लें, लेकिन वो नहीं कर पाए क्योंकि आप एक ऐसा मार्क छोड़ कर गए उनकी ज़िंदगी में, एक ऐसी स्पेस, एक ऐसी खला छोड़ गए जो कोई भी फिल नहीं कर सकता है, और उनको रियलाइज़ हो रहा है कि no one will ever compare to you. बहुत खूबसूरत, outstanding. Next next we have I am busy. तो जैसे कि मैंने आपसे कहा कि वो भी वेटिंग की एनर्जी में है, किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं, किसी चीज़ के कंप्लीट होने का या फिर किसी इशू के रिज़ॉल्व होने का, इसलिए वो आपसे ये कह रहे हैं कि I am busy, और वो वेट कर रहे हैं कि जब ये चीज़ उनकी रिज़ॉल्व हो जाएगी, ये जो भी इशू है, जो भी मैटर है, जब ये हो जाएगा फिर वो आपकी तरफ आएंगे, और ये ज़रूर आपकी तरफ आएंगे, श्योरली आपकी तरफ आएंगे। इसके अलावा बहुत से लोगों ने मुझे कमेंट सेक्शन में बताया कि उनके पर्सन ने उनसे बात की, उन्हें न्यू ईयर विश किया, तो मैं बहुत खुश हूँ आप सब लोगों के लिए। जब आप लोग मुझे बताते हैं मुझे बहुत खुशी होती है जब किसी के रिकन्सिलिएशन का कमेंट मैं पढ़ती हूँ। आप सब लोगों के लिए मेरी बहुत दुआ होती है कि जो भी आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं वो ज़रूर हो, आप सब लोगों की जो भी ख्वाहिशात हैं वो ज़रूर पूरी हों, क्योंकि आप वर्दी हैं, आप डिज़र्व करते हैं और ज़रूर मिलेगा आपको। तो ये रीडिंग बहुत खूबसूरत है। अब हम कुछ रैंडम मैसेजेस लेंगे, लेट्स सी इनमें क्या आता है।
Okay, we have feeling stoned. तो हो सकता है कि आपने इनका इतना इंतज़ार किया और ये आपकी फीलिंग हो अब कि आप कुछ फील ही नहीं कर रहे, बिल्कुल स्टिल हैं, स्टोन्ड हैं, कुछ ऐसा। आई कांट कमिट, हो सकता है कि इन्होंने आपसे पहले ये कहा हो कि वो कमिट नहीं कर सकते हैं और इसी बात की वजह से आप लोगों की लड़ाई हुई हो। And then we have boredom. ये बोर्डम का कार्ड है। ये इंसान इसमें एक वो इंसान है कि जो बहुत बोर है, जो कि सेटिस्फाई नहीं है अपनी ज़िंदगी से, जिसका फोकस लव नहीं है, कुछ और है। तो ये उनकी मुझे पास्ट एनर्जी लग रही है। I owe you my heart, तो ये उनकी तरफ से आपके लिए मैसेज आया है, I owe you my heart. Next message we have lack of attention. तो मुझे लगता है कि ये भी पास्ट एनर्जी है कि वो आपको अटेंशन नहीं दे पाए हैं, आपकी कॉल्स का, टेक्स्ट का शायद टाइम से जवाब नहीं दिया है, आपको क्लैरिफिकेशन कोई नहीं दी है। ये भी पास्ट एनर्जी मुझे लग रही है, क्योंकि उनकी currentenergy तो हमने देख ली है, बहुत इंटेंस है। Crazy for you, yes crazy for you. वो पागल हो रहे हैं, बहुत से ख्यालात आ रहे हैं उनके दिल में। वो आपको किसी से share नहीं करना चाहते हैं, किसी से भी नहीं, पोजेसिव हो रहे हैं। I want you, yes they want you, इसमें कोई शक नहीं है। मैन अप, तो यस, चाहे वो फीमेल हैं या मेल हैं, लेकिन उनको पता है कि उन्हें ग्रो करने की ज़रूरत है। मैन अप का मतलब सिर्फ यही नहीं है कि किसी को मर्द बनने की ज़रूरत है, बल्कि किसी को ग्रो करने की ज़रूरत है, किसी को अपने एक्शंस की ज़िम्मेदारी लेने की ज़रूरत है। बहुत अच्छा message. Next we have 1111, wow. तो एक और कंफर्मेशन कि ये आपके ट्विन फ्लेम हो सकते हैं, सोलमेट हो सकते हैं। बहुत से लोग क्वेश्चन करते हैं कि 11 नज़र आता है, क्यों नज़र आता है। तो शायद आप अपने ट्विन फ्लेम से या सोलमेट से मिल चुके हैं, इस वजह से आपको 11 11 नज़र आता है। शायद किसी ने आपको इंस्पायर किया है, शायद अब आपको अपनी किसी ख़ास आदत को, किसी ओल्ड पैटर्न को बदलने की ज़रूरत है। इसका, इसके बहुत से मीनिंग्स हैं। इसके ये मीनिंग भी है कि आप लोगों के लिए एक पोर्टल, एक पाथ ओपन अप हुआ है और ये बहुत स्पिरिचुअल पाथ है, ये बहुत खूबसूरत पाथ है, इस पर आपको कामयाबी मिलेगी। ये डिफ़िकल्ट भी हो सकता है, लेकिन आप चूज़ करेंगे इस पर चलना। ये आपकी टोटली आपकी फ्री विल होगी कि आपने इस पाथ से गुजरना है या नहीं गुजरना है। लेकिन ये पाथ आपको बहुत कुछ सिखाएगा, आपको स्पिरिचुअली ग्रो करेगा, आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग चल रही है। अ, अगर आपको 11 11 नज़र आ रहा है, आपको स्पिरिचुअली ग्रो करने की ज़रूरत है, टोटली आप पर है आपने क्या करना है। देन वी हैव 777, बहुत खूबसूरत लकी नंबर है 7।
Next we have I am so lonely. तो आपके पर्सन बहुत अकेलापन महसूस कर रहे हैं जब से आपसे दूर हुए हैं। I want to kiss you, wow, they want to kiss you, they want to touch you, they want to meet you, clearly हमें नज़र आ रहा है। किल हिम विद काइंडनेस, ये एक और दिन भी रीडिंग में आया था। तो आपसे कहा जा रहा है कि काइंड रहिए। फैमिली इश्यूज़, एग्जैक्टली आप देखिए कि अ, मुझे लग रहा था कि कोई फैमिली इशू हो सकता है जिसको रिजॉल्व करने के बाद वो आपकी तरफ आएंगे। हो सकता है घर वालों को मनाना हो आपके लिए, ये भी हो सकता है। फॉरगेट द पास्ट, तो वो चाहते हैं कि आप पास्ट को भूल जाइए, पास्ट में जो भी हुआ। Then we have accident, God forbid, हो सकता है किसी का एक्सीडेंट हुआ हो, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि लिटरली किसी का एक्सीडेंट हुआ हो और सबके साथ ही ये हो। आप लोगों ने परेशान नहीं होना। हो सकता है कि आप एक्सीडेंटली मिल जाएं, हो सकता है एक्सीडेंटली वो आपके सामने किसी दिन आ जाएं, इसका ये मतलब भी हो सकता है अनएक्सपेक्टेडली आपके सामने आ जाएं। My heart is at peace now, तो आपके पर्सन ये कह रहे हैं कि वो बहुत पीसफुल महसूस कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने अपना माइंड मेकअप कर लिया, अब उनके जहन में कोई कन्फ्यूजन नहीं है इस रिश्ते को लेकर, इसलिए अब वो पीस महसूस कर रहे हैं। एक्सप्रेस योर सेल्फ, यस, वो एक्सप्रेस करने वाले हैं आपसे, आपको बताने वाले हैं सच्चाई, क्योंकि उन्होंने कहा था कि I have feelings for you, I want to tell you something, I can't leave him. तो हो सकता है ये आप में से किसी की फीलिंग हो, उनकी भी हो सकती है कि वो आपको नहीं छोड़ सकती हैं अगर वो फीमेल हैं और आप मेल हैं। Don't beg him to stay, तो आपसे ही कहा जा रहा है कि don't beg them to stay, अगर उन्होंने रहना होगा आपकी ज़िंदगी में तो वो हर हाल में रहेंगे। If they want you, if they truly love you, तो आपको उसके लिए किसी से मिन्नत नहीं करनी पड़ेगी। आप रिलैक्स कीजिए, अपने ऊपर फोकस करें, अपनी एनर्जी पर फोकस करें, अपना ख्याल रखें और ये इंसान ख़ुद आपकी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट होंगे। और कार्ड्स बहुत खूबसूरत हैं, बहुत प्रॉमिसिंग हैं, हमें पता चल रहा है क्लियरली कि वो आपकी तरफ आएंगे, आपके लिए फ़ाइट करेंगे। ये बहुत खूबसूरत रीडिंग थी। कुछ भी आप लोगों से रेजोनेट किया, आपको पसंद आया, मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। I'll see you in my next video. Till then, love you lots. Bye bye.